इंदु की शादी एक रहस्यमय परिवार में होने वाली है। पहले उसकी शादी संजय से होने वाली थी, लेकिन उसकी बहन भानु उसके साथ भाग जाती है। शादी से एक रात पहले उसके परिवार को दूल्हे के परिवार से उपहार मिलते हैं। इसमें एक कटहल भी शामिल है जो सिला हुआ प्रतीत होता है। परिवार उसे खोलता है और उसमें एक पत्ता पाता है। इंदु पत्ता लेकर अपनी दादी के पास जाती है और पूछती है कि यह क्या है, जो बेहद जहरीला शैतान का तुरही निकला। दूसरी ओर आनंद का परिवार भी तनाव में है क्योंकि उनकी भी शादी की तीन बार कोशिशें असफल हो चुकी हैं और दोनों परिवार बिना किसी रुकावट के शादी संपन्न कराना चाहते हैं। शादी के बाद और समारोहों के बीच इंदु को कई संदिग्ध घटनाओं का सामना करना पड़ता है जो उसे आगे ले जाती हैं। ससुराल के सभी लोगों पर शक इस बीच उसकी भाभी की आत्महत्या की खबर से परिवार सदमे में आ जाता है और इंदु इस निष्कर्ष पर पहुंचती है कि यह आर्य ही है जो इस सारे झगड़े के पीछे है।